नमस्कार दोस्तों, study with happiness में आप सभी का स्वागत है। और दोस्तों, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने परीक्षाओं की प्रगति रिपोर्ट जारी कर दी गई है। तो दोस्तों, जितनी भी मुख्य परीक्षाएं हैं इन सब पे हम डिटेल डिस्कशन करेंगे कि कब किसका परिणाम आएगा और कब जो है मुख्य परीक्षा हो सकती है। उससे पहले दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो पसंद आए तो अंत में लाइक भी कर सकते हैं। दोस्तों, जो काफ़ी चर्चित भर्तियाँ हैं, जिसमें खासकर VDO, ग्राम पंचायत अधिकारी, आपको पता है कि इसमें सब कुछ हो चुका है। अब बात क्या चल रही है कि माह फरवरी में क्या होगा, इसमें 2020 में जो डॉक्यूमेंट हैं उनके परीक्षण की कार्यवाही जो है वो संभावित है। अभी भी दोस्तों कंफर्म कुछ नहीं आ रहा है, सिर्फ संभावित ही आ रही हैं, क्योंकि दोस्तों मुझे लग रहा है कि काफ़ी बड़े रिफॉर्म हो रहे हैं अब आयोग के अंदर। जैसे कि आपको पता होगा, कुछ दिनों पहले एक कमेटी बनी थी जिसकी सिफारिशें आई थी कि रिज़ल्ट जारी करने से पहले जो है आपको मूल प्रति और कोषागार प्रति इनको अलग-अलग जो है आपको मैच करना ही पड़ेगा। तो इस वजह से मुझे लग रहा है ये चीज़ें डिले होती जा रही हैं। और फिर बात करते हैं दोस्तों हम मंडी परिषद की जो परीक्षा थी, संयुक्त परीक्षा 2018 की, अब उसमें क्या है, उसका परिणाम जारी होना है। उससे पहले जितना भी डॉक्यूमेंट्स हैं उनका वेरिफिकेशन चल रहा है। बात करते हैं दोस्तों हम अब lower PCS की। आप सीरियल नंबर 19 पे देख सकते हैं lower PCS, इसमें रिज़ल्ट कब इसका जारी होगा। अगर हम रिज़ल्ट के बारे में दोस्तों बात करें तो फरवरी इसमें दे रखा है, माह फरवरी, यानी कि 28 तारीख तक जो है इसका रिज़ल्ट जारी हो सकता है, क्योंकि संभावित लिखा है। बात करते हैं मुख्य परीक्षा कब होगी। इसमें मुख्य परीक्षा की जानकारी नहीं दी है, बस ये बताया है 2020 में होगी। अभी महीना भी क्लियर नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि इसकी जो परीक्षाएं हैं दोस्तों UPSSSC की अन्य परीक्षाएं वो इतनी ज़्यादा लंबित हो गई हैं कि ऐसा लग रहा है कि डेट पर्टिकुलर कोई डिसाइड ही नहीं हो पा रही है। फिर बात करते हैं दोस्तों हम junior assistant की। junior assistant में जो टाइपिंग होनी है 2020 में टाइपिंग होगी, मगर जो इसका रिज़ल्ट जारी होगा वो होगा मार्च में, यानी कि lower PCS का जो रिज़ल्ट है दोस्तों वो पहले आ जाएगा और उसके बाद में जो है आपका junior assistant का आएगा। अब दोस्तों junior assistant का जब रिज़ल्ट आएगा तो आप इस चीज़ का ध्यान रखिए कि हिंदी और इंग्लिश दोनों ही टाइपिंग है, और हिंदी बहुत ही क्रूशियल है, क्योंकि अक्सर लोग हिंदी टाइपिंग बाद में करना स्टार्ट करते हैं, जिसकी वजह से कॉन्फिडेंस नहीं आ पाता और कहीं ना कहीं उसमें नंबर कम पड़ जाते हैं। अगर आप किसी एक भी टाइपिंग में फ़ेल हो गए तो आप पूरी तरीके से फ़ेल हो जाएंगे परीक्षा के अंदर, चाहे आपके रिटर्न में फिर कितने भी नंबर क्यों ना आए हों। तो इसलिए हिंदी की टाइपिंग जो है आप अभी से करते रहिएगा, क्योंकि पद बहुत ज़्यादा हैं और इसमें जो है सिलेक्शन होने के चांसेस काफ़ी हैं, जो कि दोनों टाइपिंग निकाल देंगे। रही बात फॉन्ट की, तो वहाँ पर आपको चॉइस मिलेगी, चाहे तो आप कृति देव 10 में कर दीजिए, चाहे तो मंगल में कर दीजिए, ठीक है। अब हम दोबारा से आ जाते हैं दोस्तों हमारी lower PCS.
इस lower PCS को लेकर दोस्तों मैंने बहुत से वीडियो बनाए हैं अपने चैनल के माध्यम से, खासकर अधिशासी अधिकारी के बारे में जो कि 2800 ग्रेड पे की नौकरी है और जो सहायक चकबंदी अधिकारी होता है उसके बारे में। ये दोनों ही पोस्टें बहुत ज़बरदस्त हैं दोस्तों। तो इसके लिए अगर आपके मतलब तैयारी बढ़िया रखेंगे तो ये दोनों ही पद आपको में से कोई भी जो भी आपने प्रेफरेंस दी होगी मिल सकती है, ठीक है। अब कई लोग ये पूछ रहे थे कि क्या इसमें प्रीफरेंस चेंज करने का ऑप्शन मिल सकता है, तो ऐसी कोई गारंटी नहीं है कि मिलेगा, मगर अगर मौका मिले तो आप उसमें चेंज कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो इसका रिज़ल्ट जो है वो फरवरी में जारी हो जाएगा और टाइपिंग वाले जो लोग हैं वो तैयारी करते रहें। वन रक्षक, बाकी जो भी चीज़ें हैं दोस्तों वो आप डिटेल में वेबसाइट पर आ चुका है, आप ये पूरा कैलेंडर देख सकते हैं। तो दोस्तों जल्द मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपकी कोई क्वेरी हो किसी परीक्षा से संबंधित तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा कि जल्द से जल्द आपका रिप्लाई करूं। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।